Hello friends, welcome in the TAG और मैं हूं आपका होस्ट हैरी। दोस्तों, कुछ दिनों पहले Lallantop पे आपने ये वीडियो तो ज़रूर देखा होगा, क्योंकि इस टाइम कोरोना वायरस चल रहा है और इंडिया में इवन हर कंट्री में दौड़ मची हुई है कि हम इस कोरोना वायरस से कैसे बचें। तो इसी मुद्दे को रखते हुए उन्होंने तीन स्पेशलिस्ट को अपनी आ, अपनी ऑडियो कॉन्फ्रेंसिंग में बुलाया था, जिसमें पहले थे Dr Biswaroop Roy Chaudhary और सेकंड थे डॉक्टर परमजीत सिंह और थर्ड एक है जिनका इतना सिग्निफिकेंस इस वीडियो में नहीं है। तो मैं बात करूंगा इन्हीं दो डॉक्टर्स को लेकर और Lallantop के होस्ट यानी कि सौरभ द्विवेदी के बारे में। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको ये नहीं बताने आया हूँ कि कोरोना वायरस है या नहीं है। मैं इस डिबेट में बिल्कुल नहीं पढ़ूंगा, क्योंकि मेरी ऑलरेडी कुछ वीडियोस हैं जहां पे मैंने आपको बताया है कि किसी भी वायरस या कोरोना वायरस से बचने के क्या-क्या तरीके हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो में क्या-क्या बातें हुई इनके गेस्ट के साथ और उनके पॉइंट्स को मैं आपके साथ डिस्कस ज़रूर करना चाहूँगा। तो बात मैं शुरू करूँ अगर डॉक्टर विश्वरूप चौधरी, तो वीडियो का यहाँ पे मुद्दा था क्योंकि डॉक्टर चौधरी इस टाइम कोरोना वायरस के काफ़ी ज़्यादा एंटी वीडियोस यूट्यूब पे अपलोड कर रहे हैं, जिनमें से काफ़ी सारी उनकी वीडियोस डिलीट भी हुई हैं ड्यू टू कम्युनिटी गाइडलाइंस। तो यहाँ पे मैं ये बात बिल्कुल नहीं करूँगा कि कोरोना वायरस नहीं है। कोरोना वायरस है, हाँ बिल्कुल है। आप गवर्नमेंट के द्वारा जो लॉकडाउन बनाया गया है उस नियम का पूरी तरह से पालन करें, उनके जो प्रिकॉशंस हैं पूरी तरह से यूज़ करें। लेकिन यहाँ पे मैं बात करूँगा आपके साथ, अगर मैं कुछ पॉइंट्स रखूँ आपके सामने, तो यहाँ पे जो ये प्रीवियस वीडियो का जो मेन फोकस पॉइंट था वो थे डॉक्टर चौधरी। लेकिन यहाँ पे मैं एक बात डॉक्टर चौधरी को ज़रूर बोलना चाहूँगा कि डॉक्टर चौधरी इतने डेढ़ घंटे के इतने बड़े वीडियो पे, इतने बड़े चैनल पे, यूट्यूब चैनल पे आ तो गए, लेकिन अपना होमवर्क नहीं करके आए। हालांकि डॉक्टर चौधरी वहाँ पे काफ़ी जगह पे गलत साबित हुए, जैसे कि उन्होंने कहा है कि कोरोना वायरस से जो डेथ रेट है वो 0.1% है, जो कि बिल्कुल नहीं है। ये जो डेथ रेट है 1% to 4% all over the world का कहीं पे कम कहीं पे ज़्यादा शो होता है, इसके बीच में ये चलता है, 0.1% नहीं है। और एक दो पॉइंट्स पे भी वो वहाँ पे काफ़ी जगह पे गलत हुए। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि डॉक्टर चौधरी की उस टाइम वहाँ पे हवा निकली हुई थी क्योंकि वो अपना होमवर्क प्रॉपरली नहीं करके आए और ये चीज़ उनके चेहरे के हाव भाव से भी देखी जा रही थी। यहाँ पे मैं ये नहीं कहूँगा कि डॉक्टर चौधरी वहाँ पे वीक पड़ गए। वीक एक्चुअली वो इस तरीके से भी पड़ गए कि यार जो आपने तीन वहाँ पे डिबेटर्स बुलाए हैं उनमें से दो तो उनके एंटी बोल ही रहे हैं, लेकिन वहाँ के जो होस्ट हैं वो भी एक निरपक्षता भरा व्यवहार है वहाँ नहीं दिखा रहे। तो यहाँ पे डॉक्टर चौधरी कई जगह पे गलत हुए, जो कि उन्होंने काफ़ी सारी मिस इंटरप्रिटेशन वहाँ पे करी हैं। उनको He has to clarify and he has to rectify that. और अगर मैं बात करूं कि डॉक्टर चौधरी अपने आ, अपना पक्ष ज़्यादा दृढ़ता के साथ क्यों नहीं रख सके, तो उसका कारण ये भी है कि वो एक्चुअली एक रिसर्चर हैं, वो एक्चुअली एक पीएचडी हैं। ये रिसर्च में काफ़ी कुछ देखा गया है कि जितने भी लोग पीएचडी करके निकलते हैं वो अपना काम तो बहुत अच्छे ढंग से करते हैं, रिसर्च भी बहुत अच्छी करते हैं, लेकिन किसी दो लोगों के बीच में बैठ के वो अच्छी तरह से बात शायद नहीं कर पाते, ये रिसर्च में देखा गया है। लेकिन अगर मैं बात करूं डॉक्टर परमजीत की, तो डॉक्टर परमजीत भी यहाँ यहाँ पे वो पूरी तरह से गलत नहीं है। जो रियल टाइम पीसीआर की वो बात कर रहे हैं, उनको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये गलत नहीं है, ये बिल्कुल ठीक है। वो हर जगह पे डॉक्टर विश्वरूप चौधरी को गलत ठहराने की कोशिश करते रहे, इवन दो उन्होंने ये माना भी कि आपकी जो डाइट प्लान्स होती हैं वो बहुत अच्छी होती हैं। लेकिन मैं अपने सब दर्शकों को, अपने व्यूवर्स को ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि कोई भी डॉक्टर जब अपनी एमबीबीएस करके बाहर निकलता है तो उसके सारे सिलेबस में कहीं भी जेनेटिक्स का कोई टॉपिक नहीं होता। जेनेटिक्स वहाँ पे उन्होंने नहीं पढ़ा होता, even he they doesn't know PCR. वो अपनी एमबीबीएस करने के बाद बाद में कहीं से पीसीआर की टेक्निक सीखें या उसके बारे में पढ़ें तो उनको पता चलता है। ये चीज़ एक रिसर्चर, एक पीएचडी ज़्यादा सही तरीके से बता पाएगा कि एक्चुअल में पीसीआर टेस्ट क्या होता है, उसकी कितनी एफिकेसी होती है, उसकी कितनी फॉल्स नेगेटिव फॉल्स पॉजिटिव, वो कितनी, कहने का मतलब कि कितना प्रिसाइज होता है। तो ये तो रही दोनों डॉक्टर्स की बात। लेकिन यहाँ पे जो सौरभ जी थे वो मुझे नहीं लगा कहीं पे भी कि वो एक सही पत्रकारिता वहाँ पे अपनी दिखा रहे हैं। माना कि वो बहुत अच्छे पत्रकार होंगे होंगे क्या हैं भी, लेकिन जब भी कहीं उन डॉक्टर विश्वरूप चौधरी ने अपना पक्ष रखने की कोशिश की तो वीडियो पे में वो जगह जगह पे हंसते हुए पाए गए, जिसका ये डायरेक्ट शो हो रहा था, रिफ्लेक्ट हो रहा था कि वो शायद पूरी तरह से प्री प्लान्ड थे कि डॉक्टर चौधरी को वहाँ पे उन्होंने डोमिनेंट करना है, जो तीनों लोग वहाँ पे बैठे हुए थे। और ये बार-बार एक होस्ट का अपने बुलाए गए जो उनका जो गेस्ट है उसके अगेंस्ट हंसना, ये एक डिसरिस्पेक्ट शो करता है आपके गेस्ट के रिगार्डिंग। तो ये मुझे लगता है सौरभ जी को कहीं ना कहीं ठीक करना चाहिए ताकि उनकी पत्रकारिता पे कोई संदेह ना आए। मैं आशा करता हूं कि ये मेरा वीडियो मैं जहां पे पहुंचाना चाहता हूं वहां पे पहुंचे और इन सब लोगों को मेरी कही हुई बातों पे आ, कुछ सोचने का वक्त मिले और मेरी कुछ आने वाली वीडियोस पे या इवन अगर वो कोई जवाब भी देना चाहते हैं तो एटलीस्ट कमेंट ही कर दें तो मेरे लिए सफिशेंट होगा कि वो कहाँ पे लैक करते थे। तो मेरी आने वाली नेक्स्ट वीडियोस में मैं ज़रूर आपको बताऊंगा, आपके साथ डिस्कस करूंगा कि जितने भी टेस्ट हो रहे हैं कोरोना वायरस पे उनकी कितनी एफिकेसी है, कितना वो सही या गलत होते हैं। ज़रूर देखिएगा मेरी नेक्स्ट वीडियो में। मेरा वीडियो देखने के बाद सौरभ जी, जिन्होंने डॉक्टर चौधरी की एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में पूछा, वो ज़रूर जानना चाहेंगे कि मेरी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है। तो अगर वो जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे मैसेज ज़रूर करें, मैं आपको बता दूंगा कि मेरी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है और मैं ये बातें आपसे क्यों कर रहा हूँ। तो my dear friends, अगर ये मेरा वीडियो आपको ज़रा सा भी पसंद आया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को ज़रूर ज़रूर शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी। Thank you friends.